दोस्तों, आज की इस कहानी में हम देखेंगे एक ऐसी औरत को जो कि अपने हस्बैंड के सामने ही गैर मर्दों से रिश्ता बनाती है और अपनी लाइफ को बहुत ही मज़े से जीती है। तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक बैनी नाम का आदमी दिखाया जाता है जो कि अपनी वाइफ जेनिफर के साथ एक पार्टी में जा रहा हो, जहाँ पे हम जेनिफर को देखते हैं। जब वो अपने हस्बैंड के साथ उस पार्टी में जाती है तो उसे वहाँ पे अपना एक पुराना दोस्त मिल जाता है और वो अपने हस्बैंड के सामने ही उसे हक करने लगती है, जिसके बाद वो उसे नीचे ले जाती है और नीचे ले जाके उसे लाइफ के मज़े देने लगती है। जहाँ पे हम बैनी को देखते हैं जो कि जेनिफर को ये सब करते हुए देख रहा था, मगर वो अपनी वाइफ से कुछ भी नहीं कह पाता है। अब हम देखते हैं उस लड़के को जो कि सारे मज़े लूट के जब ऊपर आता है और वो उससे बताता है कि जेनिफर को मेरे अलावा कोई और टच करता है तो मुझे बहुत बुरा लगता है और मैं उसके अखरोट को पूरी तरीके से तोड़ देता हूँ। जहाँ पे हम उस लड़के को देखते हैं जो कि बैनी की बात को सुन के काफ़ी डर जाता है और अपने अखरोटों को बचाते हुए वहाँ से निकल जाता है। अब जब सुबह होती है और जेनिफर को इस बात का पता चलता है तो वो बैनी पे बहुत गुस्सा आती है और वो बैनी से कहती है, ये मेरी लाइफ है और मैं इसे जैसा चाहूँ वैसे जीऊँगी और हम दोनों की शादी हो गई है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम जो कहोगे वो मुझे करना होगा। खैर, हम देखते हैं इन दोनों को एक बर्थडे पार्टी में जहां पे बैनी बैठा होता है, तभी वहां पे एक और एक हैंडसम सा लड़का आता है और पियानो को बजाने लगता है, जिसके बाद जब बैनी अपनी वाइफ की तरफ देखता है तो जेनिफर उस लड़के को अपनी तरफ इशारा कर रही होती है और जैसे ही कुछ समय बीतता है हम देखते हैं बैनी को जो कि अपने घर में उसी लड़के को देखता है, जहां पे जेनिफर उस लड़के को अपने रूम में ले जाती है। अब इस चीज़ को देख के बैनी को बहुत गुस्सा आता है, जिसके बाद हम देखते हैं जेनिफर को जो कि उस लड़की के साथ अपने ही घर के पूल में नहा रही होती है और बैनी ये सब कुछ बैठा बैठा देख रहा होता है, मगर तभी वहां पे बारिश होने लगती है और जेनिफर और वहां पे नहाने वाले सभी लोग अंदर चले जाते हैं। मगर हम उस लड़के को देखते हैं जो कि स्विमिंग पूल में नहा ही रहा होता है, जिसके बाद हम बैनी को देखते हैं जो कि स्विमिंग पूल के अंदर जाता है और उस लड़के को उसी पानी में डुबा देता है, जिसके बाद बैनी उस लड़के के दोनों अखरोटों को तोड़ देता है और उसे पानी में ही छोड़ देता है। अब हम देखते हैं जेनिफर को जो पूल की तरफ देखती है तो वो देखती है कि वो लड़का पानी में पड़ा हुआ है और जल्दी से जेनिफर सबको बुलाती है, मगर तभी सबको पता चलता है कि उस लड़के की जहाँ पे जेनिफर को ये देख के बहुत बुरा लगता है और जब वहाँ पे पुलिस आती है तो जेनिफर चिल्ला चिल्ला के कहती है कि ये काम मेरे हस्बैंड ने किया है, मगर उनके पास कोई सबूत नहीं होता है, इसीलिए बैनी को कोई कुछ भी नहीं कहता है। खैर, कुछ दिन बीतते हैं और हम देखते हैं जेनिफर को जो कि एक कैफे के मालिक के साथ मिलना जुलना चालू कर देती है और उसे भी अपने घर पे बुलाती है और उसे भी अपनी लाइफ के पूरे मजे देती है, जहां पे बैनी बस एक चौकीदार बनकर ये सब कुछ देख रहा था, मगर बैनी को उस लड़के पे बहुत गुस्सा आता है, जहां पे वो उसके कैफे के बाहर आता है और उसे अपनी गाड़ी में बैठाता है और ले जाके उसके साथ भी वही काम करता है जो कि उस लड़के के साथ उसने किया था। जिसके बाद हम जेनिफर को देखते हैं जो कि बैनी के रूम के अंदर जाती है और वहां पे तलाशी लेने लगती है। तभी उसे वहां पे उस लड़के का पर्स दिखाई देता है जिसमें उसकी फोटो होती है। यहाँ पे जेनिफर समझ जाती है कि ये सब कुछ काम बैनी ने ही किया है और जो भी जेनिफर के नज़दीक आता है बेनी उसके गोटे को फोड़ देता है और इस सीन को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पे ही एंड हो जाता है।